Hello guys, welcome to DICS। आज हम बात करेंगे Sunday Science के बारे में। आप सभी को पता होगा कि जो the Hindu है वो हर संडे एक डेडिकेटेड साइंस का पेज डालता है और वो यूपीएससी का सबसे फेवरेट पेज है, क्योंकि यूपीएससी यहाँ से हर साल तीन चार क्वेश्चन पूछ लेती है। तो अगर आपने एक साल का या तो फिर लीस्ट टू लीस्ट छह महीने का करंट अफेयर यहाँ से कर लिया है तो फिर आपकी लाइफ आसान है, सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। So that's why here I present detailed analysis of the science page of the Hindu newspaper. तो शुरू करें आज का कार्यक्रम। क्या बोलती है जनता? सबसे पहले ये एक ओवरव्यू है साइंस के पेज का, तो ये सारी चीजें हम कवर करेंगे। चलिए एक के बाद एक न्यूज़ देखते हैं। तो सबसे पहली जो हमारी न्यूज़ थी वो ऐसी थी कि अगर हमने हमारे फूड इनटेक में एक्स्ट्रा सॉल्ट को अगर रिड्यूस किया तो फिर जाके हमारे लिए लाइफ इजी हो सकती है। उसके काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। ओके, एंड यहाँ पे एक चीज़ स्टडी ने कही है कि जो हायर इनटेक ऑफ सॉल्ट है, it is directly linked up with the heart attacks, directly linked up with the heart failure, strokes and what not. तो यहाँ पे हम जो नॉर्मल हमारा फूड है उसके अंदर जो हम पकाने के लिए नमक यूज करते हैं उसके बारे में बात नहीं, बट जो ऊपर से डालते हैं हम एक्स्ट्रा नमक का यूज करते हैं, एक्स्ट्रा सॉल्टी चीजें खाते हैं, उसके बारे में उनको कहना है, राइट, कि जितना भी आप सॉल्ट को मिनिमम तरीके से यूज करोगे, और जो डब्ल्यू एच ओ की रिकमेंडेड लिमिट है वो है कि दिन का आपको पाँच ग्राम यूज करना चाहिए, और पाँच ग्राम से ज्यादा आपने यूज किया तो थोड़ा-थोड़ा आपके लिए नेगेटिव हो सकता है, राइट। और कभी-कभी यहाँ पे ऐसा भी देखा गया है कि कोई-कोई कंट्री में दस ग्राम से भी ज्यादा हमारा मीठे नमक का इंटेक रहता है। और स्पेशली अगर हम बात करें कि डैश डाइट, आपको पता होगा डैश डाइट क्या है, राइट। डैश डाइट में ऐसा कि dietary approach to stop hypertension, जो हमारे बॉडी के अंदर का हाइपरटेंशन होता है उसको स्टॉप करने के लिए what we use, we use DASH diet. और उसमें क्या-क्या चीजें आ सकती है, तो डैश डाइट की अगर हम बात करें तो उसमें फ्रूट्स आते हैं, वेजिटेबल्स आती है, लीन मीट आता है, पोल्ट्री आता है, नट्स आता है, होल ग्रेन आता है। ये जो क्या करेगा, जो saturated fat, cholesterol and sugar है उसके इंटेक को काफी ज्यादा रिड्यूस करता है। आप सभी को पता होगा कि जो हमारी शुगर है या तो फिर कोलेस्ट्रॉल है उसका हमें लेवल मेंटेन करके रखना पड़ेगा। एक लेवल से ज्यादा अगर उसका पहुंच गया तो फिर हमारे लिए वो हानिकारक है, राइट। और सॉल्ट क्यों जरूरी है हमारे लिए, उसको भी जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि ये जो सॉल्ट है वो हमें हमारी नर्वस सिस्टम है उसमें हेल्प करता है। फिर हमारे जितने मसल है, मसल के कॉन्ट्रैक्शन and relaxation. क्या क्या? कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन में हेल्प करता है। फिर उसके साथ साथ हमारे अंदर जो मिनरल बैलेंस है वो भी मेंटेन करने का हेल्प करता है। अगर गलती से नमक का काफी काफी ज्यादा लो लेवल हो गया तो फिर क्या क्या हो सकता है, तो उसके सिम्टम्स क्या क्या है? तो एक चीज है कि पहले ही आपको मसल में अंदर क्रैम्प आने चालू हो जाएंगे, राइट। उसके बाद क्या हो सकता है, नोजिया हो सकता है। नोजिया के साथ साथ वॉमिटिंग भी हो सकती है। It can lead to dizziness as well, right. और डिजीनेस के साथ साथ आपको स्ट्रोक लग सकता है and might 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 there are thin chances of death as well. So you have to careful about intake of salt. Okay, ये बात आपको समझ आ गई। अगर कुछ भी और डाउट है you can comment in the section, sorry you can comment in the comment section. Right. उसके बाद जो हमारा दूसरा न्यूज़ है वो कोविड के ऊपर है कि zero covid strategy of China, how China is doing zero covid strategy. इसमें ऐसा लिखा गया है कि जो चाइना है उसका जीरो कोविड स्ट्रेटजी में ऐसा है कि कोई भी एक भी बंदा जो इन्फेक्टेड होगा ना उसको हम कंट्री के अंदर नहीं रखेंगे, या तो उन सभी को, अगर उनकी एज जो भी हो, हेल्थ स्टेटस जो भी हो, उन सभी को स्ट्रिक्ट आइसोलेशन के अंदर रखेंगे और उनके आसपास होने वाले जितने भी लोग हैं जो भी उसके कांटेक्ट में आए हैं, होम और वर्क हो गया, उन सभी को हम सेग्रीगेट कर देंगे। तो इस प्रकार से वो ट्राई कर रहा है कि एक भी केस ना हो, राइट। बट पॉइंट ऐसा है कि जो भी चाइना ट्राई कर रहा है वो अच्छे से वर्क नहीं कर रहा है। इंडिया के बारे में बात कर लीजिए, इंडिया ने जो भी अभी तक किया है, जो रैपिड वैक्सीनेशन है, तो हमारे वहाँ कोविड के केसेस रैपिडली स्लो हो गए हैं एंड कोविड अब एक डेथली डिसीज नहीं रहा है, ये एक अब नॉर्मल वायरल फ्लू जैसा हो गया है, राइट। तो चाइना में अभी हो क्या रहा है, तो चाइना में वो ट्राई कर रहे हैं कि विद इन टू और थ्री वीक्स सभी को रैपिडली टेस्ट कर रहे हैं। देखिए, millions of people are continuing test, continuously tested, strict contact control है उसके अंदर, आइसोलेशन बहुत ही हैवी है, जो भी वहां पे जाता है उनको सेवन डे क्वारंटाइन के अंदर जाना पड़ता है और उस टाइम पे भी ज्यादा से ज्यादा वो टेस्ट ले रहे हैं। तो अभी वहां का जो रेजिम है ना वो कम्प्लीटली कैसा पुलिस रेजिम जैसा हो गया है, कि पुलिस स्टेट बन गया है। <clears throat> चाइना के बारे में आपको पता ही होगा कि वहाँ पे जो डेमोक्रेसी है वो डेमोक्रेसी किस टाइप की है। तो वहाँ पे शी भाई का राज चलता है, तो शी भाई मजे करेंगे इन सभी चीज़ों में, और जो भी गलती से इन्फेक्ट भी हो गया तो फिर उसको आइसोलेट कर देंगे और ट्राई करेंगे कि वो और जगह पे स्प्रेड ना करे, राइट। अभी तक अगर हम देखें वर्ल्ड के बारे में तो एटलीस्ट हमें त-, तीन से चार तो वेव आ ही गए हैं को-, कोरोना के। आपको भी पता होगा कि इंडिया में ऐसा हुआ है, बट इंडिया और अदर कंट्रीज ने क्या किया कि वैक्सीनेशन जो है वो हमने बहुत ही सॉलिड कर दिया था, और वैक्सीनेशन सॉलिड करने की वजह से धीरे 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 कोविड का जो लेवल है वो बहुत ही लो हो गया है। तो चाइना को इंडिया वगैरह से ये चीज़ सीखनी पड़ेगी। और फिर यहाँ पे उनकी एग्जिट प्लान के बारे में बात करी कि कैसे हम जीरो कोविड स्ट्रेटेजी ये है वो प्रॉपर ना करे, और थोड़ा ह्यूमेन अप्रोच से उनको ट्राई करें, हम मतलब बीमारी को हटाए, बीमार को ना हटाए, उसके बारे में बात की है। तो ये ऐसा तो प्रीलिम के लिए इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बट आपको एक केस स्टडी के बारे में हम देख सकते हैं कि कभी-कभी जो रेजिम है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाता है तो इतना हमारे लिए बेनिफिशियल ना भी हो, राइट। तो ये चाइना वाला न्यूज़ ऑफ न्यूज़ था। उसके बाद थर्ड जो मेजर न्यूज़ है, it is about increasing shelf life of stored blood. अब कोई भी ब्लड जब आप कलेक्ट करते हो तो वो 20-22 दिन तक सही रहता है, उसके बाद वो बिगड़ना चालू हो जाता है, राइट। और millions of blood units are discarded due to decline in quality during the storage. तो फिर उस टाइम के ये जो ब्लड लॉसेस हैं, जो भी हमारा ब्लड बैंक है उसके लॉसेस है, उसको कैसे हम कंट्रोल करेंगे, तो उसके बारे में ये नई एक टेक्नोलॉजी डेवलप करी है। वो किसके बारे में है? It is about nano fibre sheets. तो पहले हम देखते हैं ये ब्लड बिगड़ता कैसे है। तो ये जो ब्लड बिगड़ता है ना, उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल कौन है? तो उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है ये डैम्प्स, और डैम्प माने डैमेज एसोसिएटेड मॉलिक्यूलर पैटर्न, और ये जो है वो ब्लड सेल को डैमेज करती रहती है ड्यूरिंग द स्टोरेज टाइम। तो यहाँ पे हमें ये जो डैमेज कर रहे हैं वो सारे एलिमेंट को रिड्यूस करना पड़ेगा, राइट। और जो रिड्यूस करना है वो किसको रिड्यूस करना है? तो वो रिड्यूस हमें करना है एक्स्ट्रा सेल्यूलर कंपोनेंट्स को, कि जो ब्लड के अंदर प्रेजेंट रहते हैं और स्टोरेज के बाद वो धीरे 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 दूसरे सारे ब्लड को बिगाड़ना चालू कर देते हैं, क्योंकि ये जो है वो डैमेज कॉज करते हैं हमें। तो अगर ऐसा ब्लड बिगड़ता रहा, मिलियंस ऑफ यूनिट ब्लड बिगड़ता रहा, तो फिर ब्लड की शॉर्टेज हो सकती है। एंड यू नो कि ब्लड की रिक्वायरमेंट कितनी बढ़ती जाती है, specially in some severe cases, specially in accident. तो यहाँ भी, यहाँ पे जो क्वालिटी के बारे, सॉरी, यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी के बारे में बात कर रहे हैं वो टेक्नोलॉजी है, it is about to reduce the shelf life of blood by 25%, मतलब 25% ये हम उसको लंबे टाइम तक सेव कर सकेंगे, राइट। तो यहाँ पे ऐसा ही है कि ये जो डैम्प कंपोनेंट्स है जो डैमेज कॉज करते हैं उनको हमें वहां से हटा देना है। वो हटाएंगे कैसे? तो ये जो डैम्प कंपोनेंट है ना वो आयनिकली चार्ज होता है। आयनिकली चार्ज मतलब या तो उनका पॉजिटिव ओरिएंटेशन होता है या तो फिर उनका नेगेटिव ओरिएंटेशन होता है। तो ये जो चार्ज अप रहते हैं तो हमें उनको एब्जॉर्ब कैसे करना है, तो उसके लिए ये जो साइंटिस्ट की टीम है उन्होंने क्या बनाया, नैनो फाइबर्स बनाया। ये जो नैनो फाइबर काम कैसे करता है, तो ये भी कैटायन एंड एनायन पॉलीमर से बना हुआ है। तो फिर क्या होगा कि जैसे ही पॉजिटिव वाला कोई आयन होगा तो वो नेगेटिव के साथ अटैच हो जाएगा, कोई नेगेटिव वाला है तो वो सीधा ही पॉजिटिव के साथ अटैच हो जाएगा। तो इस हिसाब से हम सारे सारे ये डैम्प है उसको एब्जॉर्ब कर लेंगे और ब्लड को आगे बिगाड़ने से बंद कर देंगे। एंड ये जो टेक्निक है उनसे उनको एक सक्सेस मिली है अभी फिलहाल कि 42 डेज तक उन्होंने अच्छे से ब्लड को स्टोर करके रखा है, जैसे ही कि फ्रेशली कलेक्टेड ब्लड ना हो, इस हिसाब से उन्होंने स्टोर करके रखा है। बट अब जब ये प्रैक्टिस में आएगा तब हम देखेंगे कि इसका क्या है क्या नहीं। So let us wait and watch.
उसके बाद जो हमारे करंट अफेयर आते हैं वो स्नैपशॉट वाला है कि जो ना छोटा छोटा ट्रिवियल आता है। अभी ट्रिवियल में ऐसा है कि अगेन चाइना में हमारे होमिनिन फैमिली का एक स्कल पाया गया है। मे पॉसिबल कि वो skull belongs to Homo erectus, जो होमो सेपियन के पहले थे। हमारी जो स्पीसीज है वो स्पीसीज का नाम क्या है? होमो सेपियंस। हम होमो सेपियन हैं, हमारे पहले होमो इरेक्टस थे, निएंडरथाल थे, राइट। तो ये जो है, और आप सभी ने होमो इरेक्टस का नाम शायद एक फेमस टीवी सीरीज में देखा होगा और उसका नाम है फ्रेंड्स। मुझे बताइए कि जो फ्रेंड्स है उसमें होमो इरेक्टस का नाम कहाँ पे आता है? और वहां पे भी एक साइंटिस्ट होता है, वो कौन सा साइंटिस्ट होता है, राइट? उसका नाम भी आप मुझे बताइए कि वो जो कैरेक्टर है वो कौन सा साइंटिस्ट है। उसका नाम कहीं ये पैलियो एंथ्रोपोलॉजिस्ट के आसपास से कुछ होगा, राइट? बताइए क्या हो सकता है, चलिए फटाफट कमेंट कीजिए, राइट। तो यहाँ पे जो न्यूज़ है उसमें ऐसा है कि ये जो हमें मिला है माइट पॉसिबल कि हमें ये प्री हिस्टोरिक टाइम के जो भी एविडेंसेस है उसको अच्छे से हमें और ज़्यादा स्टडी कर सके, उनके डीएनए के बारे में और ज़्यादा स्टडी कर सके, उनके पूरी फैमिली ट्री के बारे में और हमें ज़्यादा से स्टडी कर सके। सो वी विल सी कि ये किस हिसाब से होगा, राइट। उसके बाद जो करंट अफेयर है it is about mega constellations sent by certain private companies, जैसे कि SpaceX, Orion and so on and so forth. ये जो कॉन्स्टलेशन है वो इंटरनेट कॉन्स्टलेशंस है, मोस्टली इंटरनेट प्रोवाइड करने के लिए कॉन्स्टलेशन है या तो फिर नेविगेशन के लिए कॉन्स्टलेशन है। अगर हम इंडिया के बारे में बात करें तो इंडिया का एक कॉन्स्टलेशन है, उसका नाम है नाविक। तो आपको मुझे ये भी बताना पड़ेगा कि what does NavIC stands for, या तो फिर नाविक की यूटिलिटी क्या है। आपको कमेंट किए करनी है उसके बारे में कि what do you understand by NavIC, right. और नाविक के ऊपर से एमसीक्यू आ सकता है। तो यहाँ पे ये जो मेगा कॉन्स्टलेशन है उसमें एक केस स्टडी ऐसी दी गई है कि स्पेस एक्स का जो स्टारलिंक प्रोजेक्ट है, स्टारलिंक के अगर अंदर तीन से चार हजार जितने छोटे छोटे सैटेलाइट वो लोअर अर्थ ऑर्बिट में डालते हैं। कहाँ पे डालेंगे वो? लोअर अर्थ ऑर्बिट में डालेंगे। और जो लोअर अर्थ ऑर्बिट है वो 200-300 किलोमीटर से लेके 1200-1500 किलोमीटर तक स्ट्रेच कर सकती है। और फिलहाल हमारे जितने ये इंटरनेट वाले हो या तो फिर छोटी-छोटी सर्विसेज वाले जो है वो सारे लोअर अर्थ ऑर्बिट में जा रहे हैं। इवन हमारा जो स्पेस एक्स है वो भी लोअर अर्थ ऑर्बिट में है, राइट। सॉरी स्पेस एक्स नहीं, स्पेस सेंटर, कौन सा स्पेस सेंटर, वो भी लोअर अर्थ ऑर्बिट में है। तो ये जो साइंटिस्ट है या तो फिर यूएस की गवर्नमेंट है वो वरीड हो गई है कि अगर सारे लोग ये लोअर अर्थ ऑर्बिट में ही सब कुछ भेजते रहेंगे तो फिर जाके पूरा क्या होना चालू हो जाएगा, ये क्राउडिंग चालू हो जाएगा। क्या चालू हो जाएगा? क्राउडिंग हो जाएगा। और अगर कोई भी एक ऑर्बिट बहुत ही ज्यादा क्राउडिंग हो गई तो फिर उसके अंदर एक सिंड्रोम हो सकता है, उसका नाम है कैसलर सिंड्रोम। क्या नाम है उसका? Kessler syndrome. Kessler syndrome ये है कि अगर गलती से भी एक जो सैटेलाइट है उसका कोई फुर्चा टूट गया और ये जो फुर्चा दूसरे सैटेलाइट को टकरा रहा है, फिर वो फुर्चा तीसरे सैटेलाइट को टकरा टकरा रहा है, तो इस हिसाब से पूरी एक चेन रिएक्शन बनेगी, तो जो सारे सारे सैटेलाइट्स हैं उन सभी को वो डैमेज करेगा। और ये जो चेन रिएक्शन वाले सिंड्रोम है उसका नाम क्या है? केसलर सिंड्रोम, राइट। अगर आपको एमसीक्यू में पूछा जाए कि what do you understand by Kessler syndrome और Kessler syndrome is associated with which phenomena और विच फील्ड ऑफ साइंस, तो हमें उसके बारे में भी थोड़ा कुछ नॉलेज होना चाहिए, राइट। तो ये जो यूएस है वो अपनी नेशनल एनवायरनमेंट पॉलिसी एक्ट को अमेंड कर रहा है और ये जो सारे मेगा कॉन्स्टलेशन है जो रेडियो फ्रिक्वेंसी को तकलीफ कर सकते हैं या तो फिर एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन को तकलीफ में कर सकते हैं because of the congestion in orbit. कौन सी ऑर्बिट? लोअर अर्थ ऑर्बिट को। तो दैट्स वाई ये उनके ऊपर रेगुलेशन डालने की बात कर रहे हैं। क्लियर? आई होप सभी को ये भी चीज पता चल गई होगी, राइट। चलिए तो अब हम देखते हैं हमारा आज का लास्ट करंट अफेयर। और जो लास्ट करंट अफेयर है it is about minerals that are found in some meteorite in Somalia. तो मीटियोराइट पढ़ने से पहले आपके पास ये नॉलेज होना चाहिए कि व्हाट इज एस्टेरॉयड। फिर दूसरा ये नॉलेज होना चाहिए कि कौन मीटियो मीटियोराइट है, कौन मीटियोराइट है, राइट। और फिर आता है मीटियोराइट। तो ये जो सोमालिया में फॉल हुआ वो क्या है? मीटियोराइट है। नाउ अब रिसर्चर ने एटलीस्ट टू टू थ्री नए मिनरल्स ढूंढ के लाए हैं। वो कहाँ पे लाए कि जो सोमालिया के अंदर ये आयन बेस्ड मीटियोराइट गिरा था वहां से वो ढूंढ के ले आए और उसके नाम ऐसे रखे हैं, जो वहाँ की जो टाउन है उसके ऊपर से डेडिकेटेड नाम रखे हैं। और ये जो मीटियोराइट है वो कितना वाइड था? वो दो मीटर वाइड था। और ये जो लोग वहाँ पे रह रहे हैं उसका नाम क्या दिया गया है? नाइटफॉल दिया गया है, क्योंकि वो रात को गिरा था उस वजह से, राइट। तो ये जो मीटियोराइट है या तो फिर मीटियोराइट है, उनके बीच का डिफरेंस क्या है वो भी आपको पता होना चाहिए। फिर ये जो यहाँ से नए नए मिनरल्स मिल रहे हैं, नए नए मेटल्स मिल रहे हैं, उसका हम कौन से फील्ड में यूज़ कर सकते हैं वो आपको पता होना चाहिए। फिर उसके साथ दूसरा एक जो इमर्जिंग न्यूज़ में चल रहा है वो है रेयर अर्थ मटेरियल। कौन सा? Rare earth material. So what are the uses of rare earth material? Rare earth material का सबसे बड़ा रिजर्व चाइना है कि नहीं है? Why China is so much dominating global supply chain? तो उसके बारे में भी आपको नॉलेज होना चाहिए। So anyway guys, that's it from our side. ये हमारा संडे का साइंस यहाँ पे खत्म होता है।